नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel invest world में। साथियों, आज की इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा बजट के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि बजट का mutual funds पर क्या प्रभाव पड़ा और क्या इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट रहे और क्या इसके नेगेटिव इम्पैक्ट रहे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं मेरी कोशिश यही रहेगी कि काफ़ी आसान और सरल भाषा में आपको जो है मैं इन दोनों ही पक्षों को यहाँ पर समझा सकूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे जो यहाँ पर अभी बढ़ाया गया है। देखिए जो हमारा पहला पॉइंट रहेगा वो रहेगा long term capital gains. देखिए दोस्तों, ये पहले 10% हुआ करता था, जो कि अब यहाँ पर 12.5% कर दिया गया है। अगर बात करें यहाँ पर अपने सेकंड पॉइंट की, जो रहेगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स, जो कि पहले 15% था, जो कि फ़िलहाल अब 20% कर दिया गया है। यानी कि देखिए सरकार चाहती है कि आप लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट करें, क्योंकि यहाँ पर शॉर्ट टर्म जो गेन टैक्स है उसे जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। लेकिन दोस्तों अगर हम बात करें कुछ समय पहले की, पहले इसकी वैल्यू यहाँ पर 10% हुआ करती थी और उससे भी पहले यहाँ पर ये 0% हुआ करता था। तो यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छी खासी वृद्धि हमें देखने को मिलेगी, यानी कि सरकार जो है एक अच्छी खासी अमाउंट यहाँ पर अपने लिए बनाएगी। अगर दोस्तों यहाँ पर इसे एक एग्जाम्पल के तौर पर समझें तो चलिए इसे एक एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर समझते हैं। मान लेते हैं कि आप जो है एक एसआईपी अपनी करते हैं जिसकी वैल्यू यहाँ पर रहेगी आठ हज़ार रुपये प्रति महीना की। अगर दोस्तों बात करें यहाँ पर रिटर्न्स की, तो रिटर्न्स हम यहाँ पर 16% के लेकर चलते हैं। अगर यहाँ पर बात करें ड्यूरेशन की, तो देखिए ड्यूरेशन हम यहाँ पर 20 इयर्स के लेकर चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा इन 20 सालों में, वो यहाँ पर इन्वेस्ट होगा उन्नीस लाख बीस हज़ार रुपये का। अगर बात करें यहाँ पर कि कितना आपका यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट होगा, तो वो होगा एक लाख एक करोड़ बीस लाख पिछहत्तर हज़ार छः सौ सतासी रुपये का। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो सरकार आपसे टैक्स लेगी वो टोटल अमाउंट का नहीं लेगी, बल्कि जो आपने प्रॉफिट यहाँ पर जनरेट किया है उस पर जो है सरकार यहाँ पर टैक्स लेगी। अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो हम बात करें, अगर पहले आपको कितना परसेंट टैक्स यहाँ पर देना होता था, अगर हम बात करें सबसे पहले दस परसेंट की, तो उस समय आपको यहाँ पर जो टैक्स देना पड़ता वो यहाँ पर देना पड़ता ग्यारह लाख नब्बे हज़ार रुपये का। अगर बात करें अब की, जो कि यहाँ पर हो गया है अब साढ़े बारह परसेंट, तो ये आपको यहाँ पर देना पड़ता चौदह लाख सतासी हज़ार पाँच सौ रुपये का। अगर यहाँ पर कैलकुलेट करें इसका डिफरेंस, तो देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें डिफरेंस की, तो ये डिफरेंस यहाँ पर हो जाता है दो लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ रुपये का, यानी कि लगभग लगभग आपको दो लाख सत्तानवे हज़ार रुपये का यहाँ पर अंतर देखने को मिलेगा, जिसका कि मतलब हुआ कि आपको दो लाख सत्तानवे हज़ार रुपये अब एक्स्ट्रा पे करने होंगे। तो दोस्तों यही अंतर है पहले के जो यहाँ पर हमें देखने को मिलते थे रिटर्न्स और जो अब यहाँ पर बढ़ाए गए हैं। इसमें मोटा-मोटा आपको लगभग जो है एक्स्ट्रा पे आपको, अगर आप इस एसआईपी को हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर पर लेकर चलें तो दो लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ रुपये का आपको एक्स्ट्रा टैक्स यहाँ पर पे करना होगा। दोस्तों अब अगर हम यहाँ पर बात करें कि किन सेक्टर्स में यहाँ पर जो है सरकार ने प्रेफरेंस दी है, तो देखिए अगर हम सबसे पहले बात करें कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर किस सेक्टर को सरकार ने जो है अपनी प्रायोरिटी में रखा है, तो वो है डिफेंस सेक्टर। अगर बात करें और सेक्टर्स की जिन्हें प्रायोरिटीज़ दी गई है, तो infrastructure, power, consumer durables and capital goods. चलिए इसे यहाँ पर रब कर देते हैं। देखिए दोस्तों, अगर बात करें कि सबसे ज़्यादा फर्स्ट प्रायोरिटी पे जो यहाँ पर सेक्टर रखा गया है वो यहाँ पर रखा गया है डिफेंस सेक्टर। अगर बात करें अदर सेक्टर्स की जिन्हें प्रायोरिटी दी गई है, वो यहाँ पर रहेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर, पावर, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स और इसके अलावा कैपिटल गुड्स।
तो देखिए दोस्तों, आने वाले कुछ समय में यहाँ पर इन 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 जो ये सेक्टर्स हैं इन पर जो है सरकार का खासा ध्यान रहेगा और उम्मीद यही की जाती है कि अच्छा खासा ग्रोथ हमें यहाँ पर इन सेक्टर्स में फ्यूचर में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये था हमारा बजट से रिलेटेड जो पॉइंट्स थे। मेरी कोशिश यही रही कि आपको काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझा सकूं कि क्या हमारा यहाँ पर गेन हुआ है और क्या हमारा यहाँ पर लॉस हुआ है और किन सेक्टर्स को सरकार द्वारा प्रायोरिटीज़ दी गई हैं। दोस्तों अब यहाँ पर मैं बात करूँगा अपने चैनल पर आए हुए कमेंट के बारे में। देखिए दोस्तों, कल मैंने अपने चैनल पर यहाँ पर एक वीडियो अपलोड करी थी जिसमें कि मैंने यहाँ पर एक एसआईपी इन्वेस्टमेंट करके दिखाया था। तो देखिए हमारे चैनल पर एक कमेंट आया है एक मैम का, उन्होंने का कहना है कि वो पाँच साल के लिए इन दोनों ही mutual funds में जो मैंने कल अपनी वीडियो में बताए थे उनमें इन्वेस्ट करना चाहती हैं। बाकी एक एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर समझते हैं जो कि मैंने कल अपनी वीडियो में बताया था। तो देखिए मैंने यहाँ पर एसआईपी बताई थी, वो जो है पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी करना चाहती हैं। अगर हम इन्वेस्टमेंट पीरियड यहाँ पर जो उन्होंने कहा है, चलिए हम वही यहाँ पर लेकर चलेंगे, फाइव ईयर्स का रिटर्न्स यहाँ पर एक एवरेज रिटर्न मैं यहाँ पर लेकर चला था जो कि थे सोलह परसेंट के। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो पाँच साल के लिए यहाँ पर पैसा पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी एक इन्वेस्ट करी गई थी तो वो वैल्यू यहाँ पर बढ़कर हो जाएगी फोर पॉइंट सिक्स लाख रुपीज़ की। वहीं अगर पाँच की जगह दस साल के लिए इस इन्वेस्टमेंट को किया जाएगा तो ये वैल्यू 4.6 लाख से बढ़कर फ्यूचर में <clears throat> 14.8 lakh rupees तक की यहाँ पर देखने को मिल सकती है। जैसे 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 आप अपनी इन्वेस्टमेंट पीरियड को यहाँ पर बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे एक अच्छी खासी वैल्यू आपके फ्यूचर के लिए यहाँ पर बनती जाएगी। तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किसी तरह कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों ये कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, एजुकेशनल पर्पज़ वीडियो आपके लिए बनाई गई है। किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।